हेलो दोस्तों मैं जवर्जेति पिस्वास आपका स्वागत करता हूँ एडुकेशन एन हिंद चनल पे दोस्तों आज बात करेंगे लाइसी इंशूरेंस पॉलिसी का डाटाबेस आप किस तरह से बना सकते हैं एक्सल में वह भी एक यूजर फॉर्म के मदद से यूजर फॉर् को डिजाइन किस तरह से करना है इसके बार में मेरे प्रिविएस वीडियो पे हमने बताया थे यूजर फॉर्म वाला वीडियो तो आप एक्सल टीटरस में जाके वह वाला वीडियो जरूर चेक कर लेजेगा हलाकि इस वीडियो में भी आपको यूजर फॉर्म के बारे में और coding के बारे में आपको समझ में आ जाएगा क्योंकि बहुत इस simple method है और एक बार अगर आप user form बना लेते हैं अपने requirements के अनुसार तो आप जब भी LIC insurance policy update होगा आप उसको smoothly database के अंदर आप डाल सकते हैं और वो one by one record होता जाएगा और उसके बाद में जैसी की मेरे previous वीडियो था LIC insurance का किस तरह से आप conditional use करके आप LIC policy को search कर सकते हैं और उसको customer के सामने present भी कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं एक बार demo किस तरह से user form के मदद से आपको LIC policy को डालना है और LIC policy का database त्यार करना है तो दोस्तों यहाँ पर इसकीन पर आप देख सकते हैं एक LIC user form यहाँ पर बनाया हुआ है LIC policy का जहाँ पर लिखा हुआ है LIC policy record और यहाँ पर जितना भी सारा field है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं serial number, name of policy, policy table, policy type तो यहाँ जितना भी सारा field है वो field यहाँ पर Excel sheet पर भी है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं Excel sheet पर भी हमने वही field यहाँ पर लिखे हैं और यह जो sheet है इस sheet का जो name है वो हमने यहाँ पर डाला LIC policy अब देखते हैं user form के मदर से किस तरह से data यहाँ पर आपको बैठाना है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं user form का यहाँ पर table है जहाँ पर पहला जो पूछ रहा है वो है serial number तो यहाँ पर serial number हम डालते हैं 1 और उसके बाद में tap प्रेस करके यहाँ पर दे रहा है name of policy मतलब policy क्या है तो policy मान लिजे bima gold तो आपको यहाँ पर टाइप कर देना abima gold और उसके बाद में tap यूज करके जैसे कि आपका policy table होता है तो policy table मान लिजे 815 policy table है policy type क्या है policy type endowment और उसके बाद में जैसे policy term policy term मतलब कितना years का policy है मतलब limit कितना तक है तो आप मान लिजे इसके जो limit है highest limit है 25 years और उसके बाद में आ रहा है premium mode premium mode किस तरह से होगा जैसे कि जैसे happy early है quarterly है और early है तो मान लिजे इस policy के अंतरगत happy early, early और quarterly यहाँ पर आता है तो यहाँ पर आप कर देंगे qly then hly then yly तो इसका मतलब quarterly, happy early and early यह तीनो ही method, यह तीनो ही mode इस policy के अंतरगत आता है आप मान लिजे minimum samissude इस policy के दौरान आप minimum samissude मतलब कितने का आप policy ले सकते है starting कितना samissude आपको मिलता है इस policy के अंतरगत जैसे मान लिजे यहाँ पर आप 50,000 का भी कर सकते है initial और maximum samissude maximum samissude पर आपको यहाँ पर लिखना है मतलब कितना तक कर सकते है तो यहाँ पर हम लेखते है no limit इसका कोई limit नहीं है जैसे कि starting आपका होगा 50,000 से और maximum samissude का कोई limit नहीं है और उसके बाद में जब भी आप add policy पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे skin पर automatically वो records यहाँ पर आ चुका है इस तरह से और उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते है यह जो user form है न वो भी यहाँ पर empty हो चुका है हर एक field आप माल लिजी second आपको policy डालना है जैसे कि serial number यहाँ पर हम डाल देते हैं 2 तो serial number 2 यहाँ पर हो गया अभी name of policy जैसे कि माल लिजे जीवन अंकूर तो यहाँ पर हम डाल देते हैं जीवन अंकूर और यहाँ पर हम चले आते हैं policy table में तो जैसे policy table वो भी 815 कौनसा-कौनसा policy table के अंतर गत कौनसा-कौनसा policy आता है वो हलागी मुझे नहीं पता है क्योंकि मैं LIC का एजन नहीं हूँ लेकिन थोरा बहुत knowledge के उपर ही इस वीडियो को बना रहा हूँ ताकि आपको help मिल जाए किस तरह से आपको computer पे आप अपना database तयार कर सकते हैं तो आपके पास proper knowledge है और मैं यहाँ पे computer का education दे रहा हूँ तो दोनों को combine करके आप easily एक database बना सकते हैं और आपना जो knowledge है उसको आप database पे maintain कर सकते हैं तो उसके बाद में जैसे कि policy type यहाँ पे हो गया money back और policy time जो हो गया यहाँ पे भी आप limit रख सकते हैं जैसे 20 years और premium mode यहाँ पे श्रिफ happy early और quarterly यह दो ही mode जो है वो available है आप माले जी minimum सामेश्यूट जो है वो यहाँ से start होता है one leg और उसके बाद में maximum सामेश्यूट में भी आपका no limit है कोई भी bar नहीं है इसका और उसके बाद में जब भी आप add policy पे click करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे automatically वो second row पे आ जाएगा और number two और आप यहाँ पे देख सकते हैं policy name policy term automatically यहाँ पे बढ़ जाएगा तो इस तरह से आप जितना भी policy add करते जाएगे अपना database जो है वो तयार होता जाएगा और जब भी आप close form पे click करेंगे तो यह जो user form है वो deactivate हो जाएगा तो इस तरह से दोस्तों आपको क्या करना है user form के मदश से LIC insurance policy का database तयार करना है तो दोस्तों अगर आप इस user form का coding सीखना चाहते हैं और किस तरह से इस user form का बनाएंगे तो ज़रूर कमेंट कीजेगा और यहाँ पे अगर कुछ changes आप चाहते हैं जैसी कि कुछ field का changes आप चाहते हैं या तो आप कुछ information आप देना चाहते हैं इस LIC policy के database के बारे में तो ज़रूर आप comment पे ज़रूर लिखिएगा तो आपके comment के उपर base करके ही मैं इसका second part release करूँगा तो उमिदे दोस्तों आपको interest आया होगा किस तरह से LIC insurance policy का database आपको तयार करना है एक user form के मदद से अगर आप interested है तो comment ज़रूर कीजेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो like बटन पे click ज़रूर कर दीजेगा और अगर आप मेरे चनल पे नए विचर किया है तो please subscribe बटन पे click ज़रूर कर दीजेगा और साथ में एक bell icon दिया हुआ है उस पे भी click ज़रूर कर दीजेगा ताकि आपको further updates से मिलता रहे धन्यवबाद दोस्तों फिर मुलाकात होगी नेक्स वीडियो के साथ बाबाई